हेलो डिफेंस लवर वेलकम टू माई चैनल इंडियन डिफेंस न्यूज 007 तो दोस्तों आज की वीडियों आपको बताने वाले नेपाल आर्बी दौर यूज़ की जाने वाली एक असॉल्ट राइफल के बारे में और इसका नाम होने वाला है आई एम आई गालिल और इसे आ होने पार्टकरते हैं इस राइफल की और इसन गालिल नेिगमिंण सुन्ट राइफल के आज तक इसिग एसरीव गाल्या ने इसे इसराइल में फैक्टर के चो डियूएम बनाती है और मेमर में कापासा इस्टेड फेक्टरी बनाती है बात करें इसके प्रोडूज्ट इयर की तो 1972 से 1998 तक इसे बनाया गया अब बात कर लेते हैं इस राइफल के स्पैसिफिकेशन की तो इसका वेट की बात करें तो इसके कई वेरियंट है तो SAR 5.56 mm इसका वेट है 7.75 केजी का जबकि AR 5.56 mm का वेट है 3.95 का वहीं बात करें इसके ARM 5.56 mm का वेट है 4.35 केजी का जबकि बात करें SAR 7.62 mm में इसका वेट है 3.85 केजी का और AR 7.62 mm में इसका वेट है 3.95 केजी का वहीं ARM 7.62 mm में इसका वेट है 4.45 केजी का वहीं असुल्ट ट्राइफल का एक स्नाइपर वेर प्रचेंटब्र Curl 8 रूंट 15 विष़जेंट एन फाइफ नथा कि की गाल बात करें by यूमिशे घी तो सरे चौंट्फ एम धे लिमजन अंथा धांड़ 2310 विलेंद नथी अब बात करेंगे इसके काड्रेज की इस असल्ट राइफल में 5.56 इंटू 45 mm का और 7.62 इंटू 51 mm का काड्रेज यूज होता है जो कि बात करें इसके एक्षन की दस्में अब बात करेंगे इस असल्ट राइफल की लेंट का तो जो ऐसे यार 5.56 इसकी जो स्टोक एक्सेंडेट के साथ लेंट है 850 mm की जब कि इस टॉक फॉल्डर के साथ लेंट है इसकी 614 mm की जब कि इसका एर 5.56 और आयार यार थी बात करें इसके ऐसे से और ऐरें 9-7-直ूरइं अर 6 3 वेरियनट की औरर ए मैने अन्पर वेरियंट में लन्ट गी तो इसकी स्टोक एक्स्तेंड़ के साथ 1050 विए पर भी उसकी लिएनटे ईहने 810 विए भाय भेर बात करें इसके इसनाइपर बहरें तो इसकी स्टोक एक्टेंडेट के साथ लेंते हैं 1112 mm जिबकि स्टोक फूल्डेट के साथ इसकी लेंते हैं 845 mm अब बात करेंगे आई एमाई गालेल की मजल वेलोसिटी की तो ऐसे आर 5.56 वेरियंट की जो मजल वेलोसिटी हो वह 900 मीटर पर सेकंड है यह अब कि एर एरियंगें 5.56 की मजल वेलोसिटी 950 मेटर सेकंड वहीं बात करें यह सेवन पौंट शिक्स्ट्ट्व मेटर सेकंड वहीं बात करें सकी स्टापर राइफल की तो इसमें मजल वेलोसिटी हो जाती ही इसकी 815 मीटर पर सेकंड जब बात करेंगे अफेक्टिव फारिंग रेंज की तो इसकी अफेक्टिव फारिंग रेंज है 300 से लेगे 500 मीटर की वहीं बात करें इसके फीड सिस्टम की जब इस असल्ट ट्राइफल में 5.56 इंटू 45 mm का काट्रेज यूज़ होता है तब इसकी टेचेबल बॉक्स मेंगजिन होती है 35 50 और 65 राउंड की और जब इसमें 7.62 इंटू 51 mm का काट्रेज यूज़ करते हैं तो इसकी पॉर्टेबल बॉक्स मेंगजिन हो मत बूलना बलते नेक्स टूडियो में जय हैं जय भारत